हे गाइस तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एमसीयू से जुड़े मेजर अपडेट्स के बारे में, चाहे वो मूवीज से हो या फिर डिज्नी प्लस सीरीज से। जैसा कि केविन फाइगी जी ने क्या कहा ब्लैक पैंथर 2 मूवी में टी चाला का रोल को लेके कि उसे वो रिकास्ट करने वाले हैं या नहीं। इसके अलावा ironman से जुड़े दो ऐसे सीरीज जिनके बारे में अभी अनाउंसमेंट की गई है पर कोई डेट नहीं दिया गया है, plus Mark Ruffalo as an Hulk फिर से वापस आने वाले हैं। तो चलिए इन सब के बारे में थोड़े डिटेल से जानते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं नए प्रोजेक्ट्स के अनाउंसमेंट के साथ, जिसके बारे में सिर्फ इतना ही बताया गया है कि वो डिज्नी प्लस में आने वाले हैं, लेकिन इसका कोई रिलीज डेट नहीं दिया गया है। इसमें से सबसे पहला जो अनाउंसमेंट था वो था iron heart को लेकर, जिसमें रिरी विलियम्स का कैरेक्टर डोमिनिक थॉर्न निभाएगी। अब रीरी विलियम्स के बारे में जो लोग कॉमिक्स में पढ़ते आ रहे हैं उन्हें तो मालूम होगा, या फिर हाल ही में मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि ironman की लेगेसी को कौन कैरी ऑन कर सकता है, तो रीरी विलियम्स उनमें से एक थी। तो आप उसे चेकआउट कर सकते हैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए। अब इसके बाद जो अगली प्रोजेक्ट की अनाउंसमेंट हुई थी वो थी armour wars को लेकर। अब ये नाम सुनते ही कॉमिक वाले सोच रहे होंगे कि भाई साहब ये तो टोनी की स्टोरी लाइन थी जिसमें टोनी के आर्मर्स चोरी हो जाते हैं और उसके बाद से टोनी उन्हें पकड़ता है, लेकिन एमसीयू के अंदर तो टोनी मर चुका है, तो उनके आर्मर्स को रिकवर करेगा कौन? ऑब्वियसली स्पाइडरमैन, क्योंकि इसे ज्यादातर लोग सोचेंगे, क्योंकि हमें स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम के अंदर यही दिखाया जा रहा था कि नेक्स्ट ironman बनने वाला है स्पाइडरमैन, और इस चीज के ऊपर मीम्स भी बनते आ रहे थे। जबकि सबसे ऑब्वियस आंसर नेक्स्ट ironman को लेकर अगर होना चाहिए था तो वो था वॉर मशीन। एंड शायद इसीलिए अब वॉर मशीन के कैरेक्टर को जस्टिस मिलते हुए उसे एक खुद की सीरीज दी जा रही है जिसके अंदर वो ironman के चुराए गए आर्मर्स को रिकवर करेंगे और ये डिज्नी प्लस शो में आने वाले हैं। इसके अलावा एक बहुत ही पहले र्यूमर आई थी कि निक फ्यूरी के रिलेटेड एक सीरीज आने वाली है जिसमें हम लोग को सैमुअल एल जैक्सन देखने को मिलेगा, और ये चीज़ अब कंफर्म कर दिया गया है और उस सीरीज का नाम है सीक्रेट इन्वेजन। इसके कास्ट में अभी तक निक फ्यूरी के एक्टर सैमुअल एल जैक्सन और टैलोस के एक्टर बेन मेंडलसन को कंफर्म कर दिया गया है। और इसके अलावा I am Groot नाम की एक सीरीज आएगी जिसके अंदर शॉर्ट फिल्म्स रहेंगे और उसका हीरो है Groot. इसके अलावा गार्डियन ऑफ गैलेक्सी की तरफ से हमें एक हॉलिडे स्पेशल डिज्नी प्लस का एक मूवी कहें या फिर शॉर्ट फिल्म देखने को मिलेगा जो कि 2022 में निकलेगा, जो कि जेम्स गन ही डायरेक्ट करेंगे। एंड इसको आप गार्डियन ऑफ गैलेक्सी वॉल्यूम 3 से कंफ्यूज ना करें, जिसे जेम्स गन ही डायरेक्ट करेंगे और वो 2023 को आएगी। केविन फाइगी ने इस बात को कंफर्म कर दिया है कि ब्लैक पैंथर 2 मूवी के अंदर चैडविक बोसमैन के जो किंग टी चाला का जो कैरेक्टर था उसे रिकास्ट नहीं करेंगे, यानी कि ब्लैक पैंथर 2 मूवी के अंदर कोई भी हमें एक्टर टी चाला का रोल करते हुए नहीं दिखाया जाएगा। और ये मूवी रियान कुगलर ही डायरेक्ट करेंगे जो कि 2022 में निकलेंगे। इसके अलावा she hulk की भी कास्टिंग कंफर्म कर दी गई है जिसमें टाटियाना मास्लेनी she hulk का रोल निभाएगी। इसके अलावा Mark Ruffalo as a Bruce Banner हमें मूवी के अंदर देखने को मिलेंगे। अब ये देखना थोड़ा दिलचस्प होगा क्योंकि हमें एंड गेम मूवी के अंदर वो एज अ प्रोफेसर हल्क या फिर कहें मिस्टर हल्क दिखे थे। और तो और इसमें और एक नाम जुड़ चुका है जो कि है एबोमिनेशन के एक्टर का, जो कि हमें देखने को मिला था द इनक्रेडिबल हल्क मूवी के अंदर। एंड शायद इसी में हमें पता चलेगा कि एबोमिनेशन इतने सालों से कहाँ था। इसके अलावा मिस marvel के कास्ट के लिए भी ईमान को चुना गया है, जो कि kamala khan बनने वाली है, जो कि captain marvel 2 के अंदर देखने को मिलेगी। और केविन फाइगी जी ने ये कहा है कि ये सारी जो सीरीज वो बता रहे हैं ये सब धीरे धीरे करके marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स के जो बड़े प्रोजेक्ट्स यानी कि एमसीयू के जो बड़े बड़े मूवीज होते हैं उनसे इंटरकनेक्टेड होंगी और उनके लिए प्लॉट तैयार करेगी। एंड सबसे सेटिस्फाइंग अनाउंसमेंट जो था वो था fantastic 4 का, जिसको जॉन वॉट्स डायरेक्ट करने वाले हैं, यानी कि स्पाइडरमैन होमकमिंग और फार फ्रॉम होम के डायरेक्टर। इसके अलावा Ant-Man and the Wasp Quantumania आने वाला है, जिसके अंदर हमें कैंग द कॉन्करर देखने को मिलेगा, जिसे जोनाथन मेजर्स एक्ट करने वाले हैं। इसके अलावा वांडा विजन कंफर्म कर दिया गया है कि अगले साल जनवरी फिफ्टींथ को आने वाली है। फैल्कन एंड विंटर सोल्जर का एक ट्रेलर निकला है जिसमें रिलीज डेट मार्च का बताया जा रहा है और लोकी का भी फर्स्ट लुक आ चुका है जो कि 2021 में मई में रिलीज होने के चांसेस हैं। एंड इसके अलावा हॉकाई की सीरीज़ 2021 के एंड में निकलने के चांसेस है, जिसमें एको एज अ विलन हमें देखने को मिल सकती है। इसके अलावा what if की सीरीज़ भी निकलेगी, जिसके अंदर marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स के जो एक्टर्स हैं उन्हीं का वॉइस यूज़ किया जा रहा है। उसका भी एक ट्रेलर निकल चुका है, तो आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। एंड इन सारे ट्रेलर्स के ऊपर अगर आप ब्रेकडाउन देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। आपको ये ना पॉइंट आउट कर दे कि मैं moon knight को भूल गया हूँ, तो मैं उन्हें बता दूँ कि moon knight का अनाउंसमेंट दोबारा से किया गया है, लेकिन उसके बारे में अभी तक कोई भी डिटेल निकल के सामने नहीं आई है, तो उसके बारे में आपको क्या बताता मुझे नहीं मालूम। लेकिन फिर भी अगर आप उसके बारे में थोड़ा बहुत भी जानना चाहते हैं तो आप मेरी एक वीडियो देख सकते हैं जिसके अंदर वो थॉर से फाइट करता है। इनफैक्ट वो थॉर के मैन्यूर को लेकर उसे ही मारने लग जाता है। मैंने कुछ प्रीवियसली थ्योरीज दिए थे जिनके ऊपर अब आने वाले समय में प्रोजेक्ट्स आने वाले हैं, तो आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। उसके लिंक आपको एंड में देखने को मिल जाएंगे, जैसे कि क्रिश्चियन बेल जो कि एज अ गौर कंफर्म कर दिया गया है, वो किस तरह एमसीयू में आ सकता है और उसे किस तरह पावर मिलेगा, इस चीज़ के ऊपर मैंने एक वीडियो बहुत पहले ही बना दिया था। और तो और कैंग द कॉन्करर और iron heart जैसे कैरेक्टर के ऊपर भी मैंने थ्योरी दी हुए हैं, जो कि आपको ironman के लेगेसी वाले वीडियो में मिल जाएगा, तो उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो गाइस आज के लिए बस इतना है। इस वीडियो से आपको कोई भी नई इन्फॉर्मेशन मिली हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, ताकि ऐसे ही वीडियोस अपडेट्स के साथ और थ्योरीज आपको रेगुलर मिलते रहें। इसके अलावा अगर आप पुराने हैं तो प्लीज़ चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। और अगर आप हमारे चैनल से जुड़ चुके हैं तो हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है, लोगों की मदद करें, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.